जोर से धक्का लगवाओ जोर से धक्का लगवाओ आटो रिक्सा में पता नहीं किसी गड़े में फस गया आटो रिक्सा पता ही नहीं चलना पानी के अंदर इतनी बारे जोई है रोड़ पर गड़नों गड़नों पर पानी हो गया है अगलेश तुम पता नहीं कैसे धक्का ल लाओ वो देखो मोदी जी मोटर सेकल से जा रहे हूं ने रोको अरे मोदी जी मोटर सेकल रोकना जरो रोकना यहीं पर रोक लो जी योगी जी बोलो क्या बात है क्या दिक्कत हो गई आटो रिक्सा में यह कैसे धक्का लगा रहे हूं अरे मेरा आटो रिक्सा पानी के अंदर क नहीं भर जाएगा मैं मोटर सेकल खड़ी नहीं करूंगा भई वो देखो लानु जी और राहूल आ रहा है पढ़ाई करके उनसे धक्का लगवानों अपने आटो रिक्सा में बो लगा देंगे दक्का अरे राहूल राहूल लालु जी लालु जी क्या बात है योगी जी बता ज्यादा दिमाग कराब तो करो मत योगी जी एक तो स्कूल की बैसी छुट्टी हो गई या ना जाना मुस्किल पड़ गया क्योंकि पूरे स्कूल में पानी भरा हुआ है मैं तो धक्का नहीं लगाँगा भई किसी हाल में अरे लालु जी कैसी बात करती हो ऐसी बात नहीं क अभी मुसीबत में तुम भी फश सकती हो अरे राहूल तुम तो लगा दो धक्का आओ आटो रिक्सा में लगा दो धक्का एक सर्थ पे धक्का लगाऊँगा अगर आपका आटो रिक्सा जब बाहर निकल जाए पानी से तो मुझे घर तक छोड़ के आओगे बोलो तो तो तो लेकिन मेरी भी एक सर्त है जी आपकी क्या सर्त है आप बताओ मेरी ये सर्त है कि अकेले धक्का तुम्ही लगाना ये लालू जी धक्का ना लगाए क्योंकि इन्होंने साप साम मना कर दिया मुझे धक्का लगाने से और घर तक मैं तुम्हें अकेले छोड़के आऊंगा सोनिया जी मोदी जी आज तो आपकी धुकान पर कुछ सामान उदार मिल जाएगा कल जम मैं आपकी धुकान पर थोड़ा सा सामान करीदने के लिए आया था उदार तो आपने ये कहा था कि आज नगत कल उधार तो इसलिए मैं कल सामान लेके नहीं गया आज आया हूँ आज तो उधार मिल जाएगा देखो अगलेज मैं अपनी बांच से पल्टा नहीं हूँ और मैंने ये देखो अपनी दुकान पे भी लिख दिया है आज नगत कल उधार मतलब सामान आज नगत है कल उधार है कल को तुम जितना चाहे मेरी दुकान से उधार ले लेना तुम तो जानते ही हो बड़ा मुस्किल से मैंने इस दुकान को बहन सोनिया जी के साथ पाट नड़ से में खुला है कुछ पैसे बहन सोनिया जी ने लगा है कुछ पैसे मैंने खर्च करके ये लगडी का खोका बना के रोल्ट पे दुकान खोल ली है अम मैं आस तो उधार दे नहीं सकता कल उधार मिल जाएगा लेन बोधी जी मेल जाए आपकी बास समझ में नहीं आती कल मैं आया था आपके पास तो भी आपने यही का था आज नगत कल उधार अब कल हो तो गया यानि के आज हो गया आज तो उधार दो ये बात तो बही की बही पर रही अम मुझे उधार कम मिलेगा अखलेस हमने था अपनी दुकान पे साब साब लिख दिया है आज नगत कल उधार फिर भी हमसे पूछ रहे हूं कि उधार कम मिलेगा ये देखो लिखा हुआ है आज नगत कल उधार आज नगत सामान खरीद लो हमसे कल को उधार ले लेना एक तो ये रोट पे हमने दुकान खोल रखी है नया रोट बनने बाला है और ये दुकान हटाने की बहुत सी कोसिसे हो रहे हैं अरे इस्पेक्टर योगी जी आ गई योगी जी क्या बात है बात क्या होगी जो बात है बोई बात है मोधी जी सोनिया जी मैंने आपको पहले ही यहाँसे लेकिन योगी इसपेक्टेर जी हम और पेहन सोनिय जी इस खोके को उठा के कहा ले जाएंगे अरे अगर इस रोड का निर्मान होगा तो हमारी दुकान को छोड़ के सारी जगा पर रोड का निर्मान करते हैं ओर इसी बातों का काम बातों से चलता है, जज़ बातों से नहीं चलता है। दुकान तो आपको अदाना पड़ेगी यहां से। मैं तो कहता हूँ योगी सर्ची इनकी दुकान रोड से कल हट रेगो हो तो आज हट जाए क्योंकि ये अपनी दुकान से कोई चीज उदार देते ही नहीं है अगलेश तुम भी बेबालतू की बात करते हो उदार देते क्यों नहीं है साप साप तो इन्होंने लिख रखा है कि सामान को आज नगत करी दो कल उदार कल को ले लेने उदार पीजी अब तो हमें पानी भरने के लिए दे दो आपके घर में न ले तो इसका ये मतलब थोड़ी आप हमें पानी भरने के लिए दे ही नहीं रहे हो एक बाल्टी पानी भर के आपने रख लिया और एक प्लास्टिक की बाल्टी में पानी भर रहे हो अब तो हमें पानी भर के लिए आता है मैंने कभी पानी बरने के लिए मना किया अपने दिन बरके पानी पीने के लिए और सब्जी बनाने के लिए पानी भर के रग रहा हूं उसके बाद तुम भावाले पानी भरते रहना मेरे इस hundred-pump से बस ये मेरी दूसरी बार्टी बरने वाली है लेकिन मोधी जी आपके तो घर में हैंड रम भर लेते और हमें घर जाके इस पानी से सबजी बनानी है और पानी को पीना भी है तो हमें तो पहले भर लेने दो योगी की पान तुम्हारे समझ में नहीं है यह भी मैंने बताया अरे मेरी एक बाल्टी पानी भर चुकी यह दूसरी बाल्टी में पानी भर रहा हूँ इसके बाद तुम आराम से पानी बरते रहना पूरे दिन बरते रहना फिर मुझे पूरे दिन पानी की जरूरन नहीं पड़ेगी अजा मोधेजी एक बाद का बुरा मत मानना आपके गर में हेंड पंप है आप अपने लिए पानी तबी भरना शुरू क्यों करते हो? जब हम सब लोग पानी बनने के लिए आ जाते हैं? अरे आपके तो घर में हेंड पंप है? आप सुबह ही उठके पहले पानी बरके रख लि करना बढ़ता दो दो गंटे में नंबर आता पानी बढ़ने का इतनी लंबी लहन लग जाती है आपके इस हैंड पंप पर क्या करें हमारे घर पर हैंड पंप भाई नहीं अरे लालू जी घर पर हैंड पंप नहीं है पूरे गाओं में कोई और हैंड पंप नहीं है मोदी जी क गर के अलाबा लेकिन हम मैं जल्दी अपने घर पर एक हैंड पंप लगवाने बाला हूँ अब गाउ में दो हैंड पंप हो जाएंगे मेरा और मोधी जी का मैं तो गय रहा हूँ अमिस्ता जी अगर तुम कल हेंड़ पम लगवाने वाले हो तो आज लगवालो कम से कम मेरे घर पर ये भीड तो कम हो जाएगी अरे यहां तो बहुत लंबी लैन लगवी है मेरा नमबर तो सबसे लाश्ट में आएगा क्योंकि मैं लाश्ट में हूँ जब ये भीड कतम हो जाएगी उसके बाद मैं पानी बरने के लिए आऊँगा मैं तो जा रहा हूँ जी तुम तो आबत करें पड़े हो अब तुम लेके चलो इस भैस के बच्चे को तोड़ी दूर लो लेके चलो अब तो अपना गाओं में पहुचने वाले हैं आचोके अपने घर पर अरे राहुल और योगी जी चले आ रहा है ये कैसे चले आ रहा है अरे मोदी जी और लालू जी खरीट के ले आए भैस को कितने रुपए में खरीट के लाए इस भैस को और भैस की बच्चे को और ये क्या भैस का बच्चा चल नहीं पाता है इसे उपर क्यों उठाई हुए हो और मैं दूद लेने के लिए आया हूँ आपके घर आप भैस ल लाया हूँ क्या पता ये भैस आस दूद दे के ना दे वैसे मोदी जी लालू जी और आपकी पार्टनर से में ये भैस है दोनों बराबर बराबर पैसे डाल कर लायो इस भैस को खरीद कर एक रुपए में 60 पैसे मेरे हैं तो 40 पैसे लालू जी के यानि कि दूद का जो प्रॉ रहेंगे क्यों नहीं लाइख खरीद के असल में लालू जी के साथ मैंने भैस इसलिए खरी दिये क्योंकि अकेले चारे की बड़ा दिक्कत होती है अकेले मैं चारा खिला नहीं पाता हूं इस भैस को इसलिए दोनों मिलबाट के खिलाते रहेंगे